नमस्कार, आप देख रहे हैं बड़ी बहस, मैं हूँ आपके साथ आलोक। 26 जनवरी को जब देश गणतंत्र दिवस का जश्न मना रहा था, तब यूपी के कासगंज में हिंसा की आग सुलग उठी। चार दिन बाद भी आग की तपिश महसूस की जा रही है। तीन दिनों में यूपी पुलिस के पसीने छूट गए। पूरा सरकारी तंत्र कासगंज में लगा है। सौ से ज्यादा आरोपियों को गिरफ्तार किया गया है। ड्रोन के जरिए निगरानी हो रही है। दोनों समुदायों के बीच भाईचारा बैठक कराई गई। लेकिन सवाल यह है कि कासगंज हिंसा का कसूरवार कौन है? तरह-तरह की बातें सामने आ रही हैं। कोई कह रहा है तिरंगा रैली के विरोध में एक समुदाय ने हिंसा की शुरुआत की, तो यह भी कहा जा रहा है कि रैली निकालने वालों ने भड़काऊ नारे लगाए, जिससे दूसरे समुदाय के लोग भड़क गए और उन्होंने भी पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाने शुरू कर दिए, जिससे मामला बिगड़ा। इन सब के बीच पुलिस की भूमिका पर सवाल उठ रहे हैं। यूपी पुलिस घुटनों के बल खड़ी नजर आई। आलम यह कि हालात सामान्य करने के लिए सूबे के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को खुद मोर्चा संभालना पड़ा। पुलिस प्रशासन को कासगंज में हिंसा के पीछे साजिश के तार दिख रहे हैं। डीएम साहब कह रहे हैं शहर का ही एक छोटा सा हिस्सा ग्रुप हिंसा भड़काने में लगा है। तो आज ही हटाए गए एसपी सुनील सिंह एक कदम आगे बढ़कर हिंसा के पीछे सियासी साजिश बता रहे हैं। रही बात नेताओं की, तो हमेशा की तरह वो सियासी रोटियाँ सेकने में लगे हैं। लेकिन कासगंज के लोग दहशत से निजात चाहते हैं, अमन चैन चाहते हैं। उन्हें समझ नहीं आ रहा है कि उनके कासगंज को किसकी नजर लग गई। तो मामला तो हमने अपने दर्शकों को बताया, अपडेट भी बता दें। कासगंज हिंसा में मृतक चंदन गुप्ता के परिजन से मिलने डीएम आरपी सिंह पहुँचे। जिलाधिकारी ने पीड़ित परिवार को ढांढस बधाया और उन्हें 20 लाख रुपए मुआवजे का चेक सौंपा। लेकिन चंदन का परिवार चेक लेने से इनकार कर रहा है। चंदन गुप्ता के परिजन हिंसा के बाद से धरने पर बैठे हैं और बेटे के लिए शहीद का दर्जा मांग रहे हैं।
हमें नहीं चाहिए।
नहीं हमें नहीं मालूम हमने नहीं लिया है।
हमें नहीं चाहिए।
तो लिया नहीं आपने चेक
हमें नहीं चाहिए चेक।
नहीं नहीं।
हमें इंसाफ चाहिए अपने बेटे के लिए।
चेक नहीं लिया हमने नहीं लिया।
मेरे बेटे को शहीद में नाम आना चाहिए।
और क्या मांग है आपकी?
मेरा बेटा।
बेटे को शहीद का मान सम्मान दें योगी जी आए फिर मेरा परिवार को देखे मेरे परिवार से मिले तब मुझे शांति मिलेगी वरना मुझे शांति नहीं मिलेगी। मैं तो भटकती हूँ भटकी हूँ भटकती रहूँगी ऐसे ही और क्या है।
प्रशासन की कार्रवाई से संतुष्ट है
नहीं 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 मैं बिल्कुल संतुष्ट नहीं हूँ। हम्म मान जो मेरे बच्चे को गोली मारी है वो सब खुले घूम रहे हैं आराम से मार्केट खुल रही है बाजार भी नहीं बंद हुआ है अब।
तो हत्यारों को सजा चाहती हैं।
हाँ सजा चाहती हूँ हत्यारों की सजा चाहती।
मैं क्यों लूँ चेक? मेरा भाई देने आते तो तो मैं ले लेती, चेक क्यों लूँ? मेरे भाई देने आते तो मैं ले लेती, चेक नहीं चाहिए। अगर चेक देना है तो मैं गोली खा लूँगी, मेरी लाश पे ऊपर रख देना वो चेक बीस लाख का, ठीक है? मुझे नहीं चाहिए। उसके कफन है ना ला के मेरी जो है ना लाश पे रख देना, मेरे परिवार की लाश पे रख देना, सब गोली खा लेंगे, किसी को जिंदा नहीं रहना यहाँ पे। बीस लाख रुपए नहीं चाहिए, मेरे भाई को इंसाफ चाहिए, शहीद का दर्जा चाहिए, बाकायदा उसका सम्मान होना चाहिए पूरे कानून के साथ।
और क्या मांग है इसके अलावा?
जो जिसने भी उसको गोली मारी उसको सजा चाहिए, बस उसको सजा चाहिए चाहिए, उसको फांसी की सजा होनी चाहिए, बस मेरे भाई को शहीद का दर्जा मिले बस, और कुछ नहीं चाहिए।
आपकी मांग क्या है?
और योगी जी मेरे पास आए तब मैं है ना उनसे बात करूँगी, मैं नहीं करूँगी ऐसे बात।
तो ये तो है पीड़ित परिवार का दर्द और उसकी मांग, और सरकार से ये मांग है कि शहीद का दर्जा दिया जाए। फिलहाल कासगंज का कलंक बात करें, कौन है जिम्मेदार, चूक कहां पर हुई है और इस तरीके की घटनाओं की पुनरावृत्ति को कैसे रोका जा सकता है, ऐसे तमाम सारे सवाल हैं जिन पर आज हम आए हुए मेहमानों से जानने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले बिना कुछ देर के हुए आए हुए मेहमानों से अपने दर्शकों का परिचय करा दें। हमारे साथ बीजेपी की तरफ से अमित पुरी जी, अमित जी नमस्कार, स्वागत है। समाजवादी पार्टी की तरफ से हैं मनोज यादव जी, मनोज जी नमस्कार, स्वागत है आपका। पूर्व आईपीएस श्रीधर पाठक जी हैं, श्रीधर पाठक जी नमस्कार, स्वागत है आपका। और वरिष्ठ पत्रकार अजय कुमार जी हैं, जिनसे हर बार की तरह बहुत सारी चीजों को जानने और समझने की कोशिश करेंगे। लेकिन पहला सवाल मेरा अमित पुरी जी से ही। अमित जी, गणतंत्र दिवस पर वैसे तो हर तरफ अलर्ट घोषित किया गया था, सुरक्षा व्यवस्था चाक चौबंद थी, उसके बावजूद भी आखिर कासगंज में चूक कहां पर हो गई, सरकार की क्या एनालिसिस है?
देखिए, मौजूदा हालात में एनालिसिस तो होती रहेगी और एनालिसिस पे काम भी चल रहा है, लेकिन ये सही है कि 26 जनवरी के गणतंत्र दिवस के अवसर पर जो अलर्ट घोषित था वो अलर्ट था जिले के अंदर, इसमें अन्य जिलों की भांति उस जिले में भी था और उस कस्बे में भी था, ऐसा नहीं है।
हम्म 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 हम्म
लेकिन मौलिक सवाल ये है जिससे श्रीधर जी और बाकी के पैनलिस्ट भी इत्तेफाक करेंगे
हम्म हम्म
कि इस देश में साजिशों का दौर कितना गहरा होगा।
हम्म।
क्या आज़ादी के सत्तर साल बाद भी 26 जनवरी को तिरंगा फहर लेकर के निकलना और उसे फहराने पर ये तो सत्य है कि चाहे जो भी एक्रोमनी रही हो, ये तो मैटर ऑफ इन्वेस्टिगेशन है, लेकिन गोली चली और गोली चलने के बाद चंदन गुप्ता नाम के एक व्यक्ति की मौत हुई।
हम्म।
यह भी सही है कि वसीम जावेद नाम के व्यक्ति के घर से रिवॉल्वर की पिस्टल की बरामदगी हुई है। तो कहीं ना कहीं इसकी साजिश पहले से थी और ये ठीक है कि इंटेलिजेंस इनपुट कितने थे कितने नहीं थे, ये मैटर ऑफ इन्वेस्टिगेशन में आएँगे, लेकिन बड़ा सवाल ये आज भी खड़ा है कि क्या 26 जनवरी को इस देश में तिरंगा लेकर हिंदुस्तान की सड़कों पर निकलने पर आम भारतीय को गोली की साजिश से रूबरू होना पड़ेगा कि नहीं?
हम्म। जी जी जी। हम्म। जी। नहीं, साजिश का नाम आपने क्यों लिया? मैं मनोज जी से इस सवाल का जवाब चाहूँगा। मनोज जी, क्या वाकई में यह साजिश है
बिल्कुल बिल्कुल।
देखिए,
या कहीं ना कहीं अपनी कमियों को छुपाना?
ये भाजपा की सरकार का पूरी तरीके से फेल्योर है आलोक जी।
हम्म। हम्म।
ये भाजपा और मीडिया के माध्यम से, मैं सारे चैनलों को ये बात नहीं कह रहा हूँ, एक ऐसा महिमा मंडप करने की कोशिश की जा रही है। आपने सिर्फ एक चंदन का नाम क्यों लिया?
हम्म।
तमाम सारे मुस्लिम समुदाय के लड़कों को गोलियाँ लगी हैं, वो भी एडमिट हैं, वो क्या स्थिति थी?
मृतक की बात कर रहा हूँ मैं।
आप मृतक की ही बात कर रहे हैं, मैं आपको और भी चीजें बताना चाहता हूं।
हम्म।
भाजपा करती क्या है आलोक जी? भाजपा चिढ़ाने की राजनीति करती है, वो फिर चाहे धर्म के नाम पे हो या देशभक्ति के नाम पे, ये चिढ़ाने का काम करते हैं। क्या, क्या वहां पे जो मुस्लिम लोग थे, क्या वो झंडा फहराने का काम नहीं करने जा रहे थे क्या?
हम्म।
उन लोगों के क्या उद्देश्य दूसरे थे क्या? आप बार बार, आज चार पांच दिन से एक ही बात हो रही, क्या हम तिरंगा नहीं फहरा सकते? अरे तिरंगे का अपमान अगर सबसे ज्यादा किसी ने किया है हिंदुस्तान में तो वो संघ ने किया है और संघ के मानने वालों ने किया है। आप भगवा यात्रा निकाल रहे हैं, आप लोगों को चिढ़ाने का काम कर रहे हैं। आप क्लियर हो जाइए, आपका बीजेपी का झंडा ऊपर रहता है और तिरंगे का झंडा नीचे रहता है।
जी।
गुजरात में देखने को मिला है किस तरह आप अपमानित करते हैं तिरंगे को और बात देशभक्ति की करते हैं, ये बातें समझ से परे हैं।
जी।
लेकिन
चलिए, ये कहीं ना कहीं एक विडंबना कही जाएगी। चलिए, मैं अब श्रीधर जी के पास आऊंगा। श्रीधर जी, आपने इस पूरे मामले में देखा, मैं चाहूंगा आपकी अपनी एनालिसिस क्या है कि चूक कहां पर हुई, लापरवाही कहां पर हुई, जिम्मेदार कौन है?
देखिए, ये चूक तो सुस्पष्ट रूप से ये स्थानीय पुलिस की है और ये चूक बड़ी महंगी पड़ गई, ऐसा उन्हें करना नहीं चाहिए था, लेकिन ऐसा संभवतः इसलिए हो पाया क्योंकि सब के सब पुलिस के परेड ग्राउंड पर मौजूद थे और शहर में वो दस्ता नहीं छोड़ा गया जो इन चीज़ों को देखता है।
हम्म। हम्म।
अब इस घटना के बाद मेरी अपनी राय है कि सरकार को इसकी केस स्टडी करा लेनी चाहिए और पिछले दस सालों में इस तरह की अन्य जितनी भी घटनाएँ हुई हैं उनकी भी केस स्टडी कराने के बाद एक डायरेक्शन जारी हो जाना चाहिए कि लोग उस समय पर क्या करेंगे, क्योंकि तमाम पुलिस वालों को भी ये लगता है कि उनको पुलिस लाइन के परेड ग्राउंड पर होना चाहिए।
हम्म। हम्म।
सब लोग पुलिस लाइन के परेड ग्राउंड पर ही चले जाएँगे तो फिर सिटी में कौन रहेगा?
जी।
इसीलिए बहुत सारे थानाध्यक्षों को पुलिस लाइन के परेड ग्राउंड में बुलाया नहीं जाता है ताकि वो अपने इलाके को देख सकें।
जी।
और ये उनसे गड़बड़ी हो गई। और हमें ऐसा लगता है कि अगर इलाके में स्थानीय पुलिस रही होती और इंटेलिजेंस का फेल्योर न रहा होता तो ये घटना होती नहीं।
जी। तो यानी कि साफ तौर पर इंटेलिजेंस का फेल्योर कहीं ना कहीं सामने आया।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
सरकार को अब कहीं ना कहीं सतर्क रहने की जरूरत है, मंथन करने की जरूरत है। तीनों राजनीतिक दलों की आपने सबने आपने बात सुनी और पुलिस कप्तान साहब क्या कह रहे हैं ये भी हमने अपने दर्शकों को सुनाया पुलिस विभाग का। मैं अब अजय जी के पास आ रहा हूं। अजय जी, अगर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के ट्रैक रिकॉर्ड की बात करें तो एक साफ सुथरा रिकॉर्ड है और कोई दंगे अभी तक उनके शासनकाल में नहीं हुए, जो, जैसा कि पिछली सरकार में कहीं ना कहीं। लेकिन अब बात घूम फिर के कहीं ना कहीं आ रही है कि एक साजिश है। क्या वाकई में आपको लगता है कि ये किसी की साजिश है तो किसकी है?
आलोक, आज कासगंज के एसपी हटाए गए हैं और हटाए जाने के बाद उन्होंने कहा कि इसमें एक साजिश की बू आ रही।
हाँ हाँ, मैं अजय जी के पास। हाँ जी। हम्म हम्म
मैं उन्हीं से जानना चाहता हूं कि आपकी एलआईयू क्या कर रही थी, एलआईयू का क्या काम है?
हम्म
एलआईयू परेड में नहीं जाती, एलआईयू का काम तो हफ्तों पहले से, और अब एलआईयू करती भी नहीं, कहीं जाती भी नहीं, वो तो एक लाइन लिख देती है, इस संभावना से इनकार नहीं किया जा सकता।
हम्म
पहले एलआईयू के लोग जाते थे, क्षेत्र में जाते थे। जब आपकी तिरंगा यात्रा निकल रही है या है, और जिस क्षेत्र से निकल रही है वो एक वर्ग विशेष का बाहुल्य क्षेत्र है, तो कम से कम एलआईयू, लोकल इंटेलिजेंस यूनिट, उसकी बहुत बड़ी जिम्मेदारी थी कि उसमें सत्य, लेकिन अब होता नहीं।
हम्म इस यूनिट जी।
एलआईयू भी बैठी रहती है और अब पुलिस का संपर्क क्षेत्र में और लोगों से कटा हुआ है। और इस मामले में जो भी हुआ, अब कहीं भड़काने वाली बातें आ रही, कहीं ये आ रही कि वो लोग भी, दूसरा वर्ग भी तिरंगा लगाने जा रहा था या फहराने जा रहा था।
जी।
कहीं ना कहीं से मैं तो ये जानता हूं कि इसमें अगर राजनीति नहीं होनी चाहिए, देश को और प्रदेश को अगर इस सांप्रदायिक हिंसा से बचाना है तो राजनीति को दूर रखें।
हम्म जी।
किस क्या माहौल हुआ, क्या है, ये तो जांच का जांच का विषय है। लेकिन सबसे बड़ी बात जो है, आज उत्तर प्रदेश, आखिर क्यों उत्तर प्रदेश में ही इतने दंगे हो रहे हैं?
मुजफ्फरनगर का दंगा याद है? ठीक है, दंगा तभी होता है जब किसी एक वर्ग को कहीं ना कहीं श्रेय मिल जाए। मैं आज भी कह रहा हूँ, मुजफ्फरनगर कांड भारतीय जनता पार्टी के लोग बराबर ये कहते रहे कि वहाँ एक मंत्री बराबर श्रेय देते रहे, जिसके कारण ये दंगा इतनी देर भड़का।
शय मिल जाए। जी।
यहाँ भी हर राजनीतिक, चाहे वो भारतीय जनता पार्टी हो, कांग्रेस, कम से कम इस माहौल में अपने को वहाँ से दूर रख करके और इस मामले की निष्पक्ष जाँच हो, जो दोषी हैं उनके खिलाफ कार्रवाई हो।
हम्म। जी। हम्म।
पीड़ित परिवार का है, वो कह रहे हैं कि साहब उसकी बहन कि मुख्यमंत्री को आना चाहिए। संभव नहीं है कि मुख्यमंत्री इस माहौल में वहाँ जाएँ, संभव नहीं।
जी।
ये जो माहौल है जब ठंडा हो जाए चलिए, और अधिकारी ही जाते हैं वहां पर, राजनीतिक नेताओं को भी जा करके।
जी। जी। मनोज जी, मनोज जी, आप लोग, आप लोग राजनीति तो वैसे देखा जाए आप लोग भी इस, इस पूरे मामले को लेकर के कैश कराने की कोशिश कर रहे हैं। अखिलेश यादव की बात करें, उन्होंने भी साफ तौर पर कहा है, मुआवजे की बात की है। मतलब ये नहीं होना चाहिए कि जा करके खुद आप लोगों के कार्यकर्ता पदाधिकारी वहां पर जाएं, पीड़ित परिवार से दुख दर्द शेयर करें, उनको सांत्वना दें, लेकिन उल्टे राजनीति जबरदस्त कर रहे हैं आप लोग।
नहीं आलोक जी, बिल्कुल क्लियर कर दूं, जब कभी किसी क्षेत्र में, किसी शहर में, किसी जगह पे अगर ऐसी स्थिति होती है तो नो डाउट अगर चंदन गुप्ता की मौत हुई है और अगर दूसरी राजनीतिक दल जाने की कोशिश करता है या सरकार भी जाने, जैसे योगी जी अभी तक नहीं जा पाए, क्योंकि कहीं ना कहीं ये सहारनपुर में भी ऐसी घटना हुई थी।
हाँ हाँ। हम्म। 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 हम्म।
मैं इस बात को आप लोग भी अपनी डिबेट का हिस्सा जरूर बनाए।
हम्म।
योगी जी की सरकार बिल्कुल दंगा रहित नहीं है।
जी जी। हम्म।
जब से सरकार बनी है बलिया में दंगा हुआ, कानपुर में राइट हुए, हाँ उन दंगों में किसी की मौत नहीं हुई।
नहीं, मुजफ्फरनगर जैसे नहीं हुए लेकिन हाँ जी हाँ, और मथुरा के जवाहर बाग जैसे नहीं हुआ कहीं मामला।
बिल्कुल मैं उस बात को एक्सेप्ट करता हूं, क्योंकि बिल्कुल नहीं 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 बिल्कुल नहीं हुआ, बिल्कुल वही कह रहा हूं, दंगे में अगर कोई नहीं मरता है तो उस दंगे की गिनती नहीं होती।
हाँ हाँ जी। हम्म
जब कोई मर जाता है तब वो दंगा और बड़ा दंगा कहलाता है।
हम्म
कुछ ऐसा डिफाइन करने की कोशिश की जा रही है।
हम्म
कई सारी ऐसी चीजें हुई। अखिलेश यादव जी ऐसी इस वक्त की स्थिति इस तरह की नहीं है। और रही मुआवजे की बात, तो उस पीड़ित परिवार को क्या मिला?
हम्म
अगर वो उसको आर्थिक रूप से भी मदद नहीं, नहीं दी जाएगी और विपक्ष अगर सवाल नहीं उठाएगा आलोक जी, तो आने वाले समय में यही बीजेपी के लोग कौन थे चंदन, क्योंकि आप तो आज के पेपर में देख लीजिए, यही भाजपा के लोग श्रद्धांजलि दे रहे हैं चंदन की फोटो पे, हंसते हुए दे रहे हैं।
जी।
वो मैं नहीं कह रहा हूं, सोशल मीडिया पे अखबार की खबरें कह रही हैं। क्या चंदन गुप्ता की मौत पे भाजपा लोगों को हंसने की जरूरत है क्या?
जी।
इसलिए विपक्ष हमेशा समय समय पे ये बातें उठाएगा कि उसके परिवार की आर्थिक मदद की जाए, और अगर वो शहीद का दर्जा मांग रहे हैं तो शहीद का दर्जा भी दें।
जी। चलिए, विपक्ष तो वैसे आजकल अभी बहुत अच्छे से आवाज उठा रहा है, जिला से लेकर के तहसीलों तक आलू पर भी विपक्ष खूब सियासत कर रहा है, किसानों की समस्याओं को लेकर के और लॉ एंड ऑर्डर को लेकर के राज्यपाल से भी मुलाकात करी।
भाजपा को किसी ने नहीं रोका है।
खैर, उस पर भी हम बात करेंगे, लेकिन मैं अमित पुरी जी के पास आता हूं। अमित पुरी, इस पूरे मामले को लेकर के अगर बात करें तो जो चीज सामने आ रही है कहीं ना कहीं, जब भी आप लोगों की सरकार आती है तो चाहे वो अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद की बात करें और बात करें वीएचपी की, उन लोगों को कहीं ना कहीं हिंदुत्व का एक तरीके से लाइसेंस मिल जाता है, जो इस मामले में भी कहीं ना कहीं सामने आया कि वंदे मातरम बोलिए, पाकिस्तानी विरोधी वहां पर नारे लगे, ये चीज सामने आई है वहां पर कहीं ना कहीं, जो अगर इस जड़ तक जाएँ।
नहीं नहीं, बिल्कुल आपने कहा और मैं आपसे पहले समाजवादी पार्टी के मित्र को भी सुन रहा था।
हाँ। हम्म।
मैंने चंदन गुप्ता के मृतक होने का फैक्ट रखा और मुझे नहीं लगता था वो डिस्प्यूटेबल फैक्ट है।
हम्म।
लेकिन जैसे ही चंदन गुप्ता नाम लिया, मालूम नहीं कौन सी दुखती रख पे हाथ रख दिया कि तुरंत उसका विरोध शुरू हो गया। अरे भाई, मृतक का नाम आप अगर बदलना चाहते हैं और इसकी इजाज़त हो तो आप बदल लें।
वहाँ कई लोगों को
एक मिनट, एक
जी जी
गोलियाँ लगी हैं, उसका भी नाम लीजिए।
एक मिनट, मृतक की बात कर रहा हूँ।
एक तरफा गोली नहीं
मैंने मृतक की बात
जी,
चली है।
कही, मैंने मृतक की बात
मृतक पर इतनी राजनीति क्यों?
वो तो
की,
हाँ नहीं नहीं,
एक्सेप्टेबल आप क्या
मैंने मृतक की
जरा सुन लेंगे
बताएँगे?
बात की,
वो तो
जरा हाँ।
एक मिनट, मैंने मृतक की बात
पूरी दुनिया बता रही है।
जी, चलिए सुनेंगे हाँ जरा अमित जी को हाँ ठीक है।
की, मैंने मृतक की बात की। और बताया गया जब मनोज जी कह रहे थे कि तिरंगे का भगवा झंडा यात्रा लेके निकल रहे थे, अब तिरंगा अगर भगवा का प्रतीक हो गया, इनके लिए सिनोनियम्स हो गया, पैरेलल हो गया, और वंदे मातरम हिंदुत्व का पैरेलल हो गया, तो इस देश के लोकतंत्र के बारे में पुनर्विचार करने की आवश्यकता आन पड़ी है।
हम्म हम्म जी
वो नारा जो आज़ादी के आंदोलन का नारा था, उसको अगर किसी पंथ विशेष की उपासना पद्धति से जोड़ देंगे तो मैं नहीं समझता कि आप देश की राष्ट्रीयता के विचार के
हम्म जी
आप अपने लॉ एंड
साथ,
जी, नहीं
ऑर्डर पे आइए,
नहीं,
नहीं, लेकिन अमित जी अमित
आप लॉ एंड
राष्ट्रीयता के
जी अमित जी,
ऑर्डर पे आइए, आप
विचार के साथ कहीं,
आपके इस सवाल का जवाब,
अपना लॉ एंड ऑर्डर क्यों
राष्ट्रीयता
नहीं नहीं
दिखाने की
के विचार के साथ
अमित जी,
कोशिश कर रहे हैं?
कहीं पर आप न्याय कर रहे हैं।
ठीक है, अमित जी, नहीं नहीं, अमित जी,
आप लॉ एंड ऑर्डर पे क्यों नहीं जा
नहीं,
ठीक, नहीं
रहे हैं?
राष्ट्रीयता के विचार पे कहीं न्याय कर रहे हैं, ये नहीं लगता।
हाँ अमित जी, मुझे मुझे, अमित अमित जी, मुझे एक छोटे से सवाल का जवाब दीजिए। मेरा सवाल आपसे, एक हिंदुस्तानी होने के नाते मैं भी कहीं ना कहीं गर्व महसूस करता हूँ, लेकिन आप लोग जो थोपने की जो कोशिश करते हैं ना, इस पर सवाल उठते हैं और विपक्ष को कहने का भी मौका देते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। नहीं, मैं इसी चर्चा में सुन रहा था कि वो तिरंगा यात्रा कहीं से जा रही थी, वहाँ किसी दूसरे वर्ग विशेष का बाहुल्यता थी आबादी की।
हाँ। हम्म। हम्म।
हम ये क्यों मान लेते हैं इस देश के अंदर वोट बैंक की राजनीति में कि जो दूसरा वर्ग विशेष है वो हिंदुस्तानी नहीं है और उसका तिरंगे से, वंदे मातरम से कोई ओथ ऑफ़ एलिजेंस नहीं है।
हम्म। हम्म।
ये ये कल्पना जब तक आप करते रहेंगे सही मीमांसा नहीं करेंगे, सही
कौन करता है? कौन करता है?
नहीं तो ये
मीमांसा
भाजपा का संगठित
रुक
नहीं करेंगे,
संघ
जाइए, इस सवाल इस
बिल्कुल सही
बीएसपी करती है,
सवाल, नहीं नहीं,
मीमांसा नहीं करेंगे, बिल्कुल सही
ये और कोई नहीं करता है।
ये इस सवाल का जवाब जरा मैं अजय जी से लूँगा।
मीमांसा नहीं करेंगे आप।
अजय जी, जो जिस तिरंगे को लेकर के साफ तौर पर कह रहे हैं, ये तो वंदे मातरम बोलो, तमाम सारी चीजें जो सामने आ रही हैं, हिंदुस्तानी हूँ पाकिस्तानी के पक्ष में नारे लगे, सवाल ये कि ये तो आप थोपने की कहीं ना कहीं कोशिश कर रही बीजेपी, ये तो।
इसमें कोई थोपने की बात नहीं है, राष्ट्रीय विचार है।
हाँ नहीं नहीं, इस सवाल का जवाब दे रहे हैं क्यों आप जबरदस्ती क्यों कर रहे हैं किस जी हाँ
अब देखिए, थोपने की बात नहीं, लेकिन मैं कभी कभी एक बात करता हूँ कि आखिर जब मेरठ में नगर निगम की बैठक होती है और वहाँ एक वंदे मातरम गाने की बात होती है, तब वहाँ आखिर विरोध क्यों होता?
हाँ हम्म हम्म
सवाल इस बात का, क्या वंदे मातरम गाना एक सांप्रदायिकता है, अगर ये है तो एक ये बात क्लियर हो जाए। क्यों मैंने देखा मेरठ में कहा गया वहाँ की महापौर जो है कि हम साहब वंदे मातरम नहीं गाने देंगे, वो एक अलग बात। लेकिन ये घटना जो हुई है इसमें मैं तो यही कह रहा हूँ कि कहीं ना कहीं इंटेलिजेंस की फ्लोर है। मैंने बाहुल्य इलाका इसलिए कहा कि कभी-कभी कुछ सतर्कता बरती जाती है। उस एरिया में अगर जाएंगे कहीं किसी ने चिढ़ाने वाली बात कर दी, होता है स्वाभाविक रूप से, हम लखनऊ में ही देखते हैं जब शिया सुन्नी का वो होता है तो लोग ये करते हैं कि सुन्नियों का जुलूस शिया के एरिया से अलग जाए, आखिर वो कहीं ना कहीं तो होता ही है ना, इसमें कहीं कोई वो नहीं।
अलग जाए। जी
क्यों दस तरह के लोग उसमें होते हैं, किसी ने अगर भड़काऊ बात कर दी तो आप वहां के माहौल को रोक नहीं सकते।
जी।
मैंने इसलिए वो बात कही कि अगर मुस्लिम बाहुल इलाका था तो थोड़ी सी सतर्कता वहां अपने लोगों को भी बरतनी चाहिए थी।
हम्म। जी।
उनसे प्रयास करते कि भाई आप भी चलिए, लेकिन वहां किसी तरह की कोई बात हुई, अब मैं उसको नहीं, वो तो जांच का विषय, कहीं ना कहीं से चिढ़ाने वाली या तो बात हुई है या उधर से कोई लोग मन में किसी के प्रति द्वेष भावना रखे होंगे उस कारण, या राजनीतिक कारण, कुछ भी कारण हो सकते हैं।
जी। जी। जी।
और देखिए
कारण कोई भी हो सकते हैं श्रीधर जी, लेकिन पुलिस से कहीं ना कहीं इस पूरे मामले में, जैसा कि आपने भी कहा, लोकल इंटेलिजेंसी यूनिट का पूरी तरीके से वहां पर जो कासगंज का कलंक जो आज हम दिखा रहे हैं, कासगंज में जो किस तरीके से, हालांकि अब स्थिति सामान्य होती नजर आ रही है, लेकिन कहीं ना कहीं फेल्योर नजर आया।
हाँ, बिल्कुल सही कह रहे हैं।
जी।
अभिसूचना की असफलता है और अभिसूचना इकाई का उस जगह पर समीक्षा किए जाने की आवश्यकता है। हो सकता है उन लोगों ने पहले ये रिपोर्टिंग की हो, लेकिन हमें ऐसा लगता है कि जिन लोगों ने जुलूस निकाला था उन्होंने डीएम या एसपी से उसकी कोई परमिशन नहीं ली थी। अगर उन्होंने परमिशन लिया होता तो या तो परमिशन दी न गई होती, और परमिशन दी गई थी तो उसके साथ पुलिस फोर्स रहती और रास्ता रूट वगैरह निर्धारित कर दिया गया होता। लेकिन सामान्य तौर पर यह होता है कि 26 जनवरी को पहले भी प्रभात फेरियां निकलती रही हैं और इसके लिए परमिशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं।
जी।
लोग खुशी में इधर से उधर को आते जाते रहते हैं और 12-1 बजे तक सब के सब अपने घर में पहुंच जाते हैं।
क्योंकि सुरक्षा पहले से चाक चौबंद होती है पहले से।
हाँ, तो ये किया जाना चाहिए था, लेकिन जब एसपी को या डीएम को मालूम ना हो तब क्या हो, तो ये थोड़ा सा कठिन हो जाता है।
जी। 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 तो
लेकिन अब जो कुछ भी इन लोगों ने किया उससे कोई मतलब नहीं है।
हम्म।
मतलब ये है कि वहाँ पर्याप्त पुलिस बल पहले से था और शाम तक और भी पर्याप्त मात्रा में पुलिस बल पहुंच गया, उच्चाधिकारीगण पहुंच गए जिनके डायरेक्शन पर वहां कार्रवाई हुई।
जी।
लेकिन उसके बाद भी दो दिन तक कुछ अशांतिमय वातावरण वहां पर रहा। अब सुना है कि कर्फ्यू वर्फ्यू हट गया है और वहां पर व्यापारिक माहौल ठीक हो गया है।
जी हाँ, अब थोड़ी थोड़ी स्थिति सामान्य होती नजर आ रही है फिलहाल। अमित जी, लेकिन इस पूरे मामले में अगर बात करें, योगी आदित्यनाथ जी इससे पहले हालांकि ताल ठोक कर कहते थे कि हमारे राज्य में, हमारे कार्यकाल में, हमारे सीएम बनने के बाद कोई भी दंगा नहीं हुआ, लेकिन अब कहीं ना कहीं सवाल खड़े हो रहे हैं।
आलोक जी, कोई एग्री कर सकता है, कोई डिसएग्री कर सकता है।
हम्म हम्म
कासगंज की घटना कोई दंगा नहीं है।
हम्म
नहीं बात।
तिरंगा फहराते हुए और तिरंगा लेके चलने पर राष्ट्रभक्तों को अगर कहीं से कोई आड़ से गोली मार दे तो यह विशुद्ध आपराधिक राष्ट्रद्रोह की घटना है।
हम्म
यह दंगे की श्रेणी और परिभाषा में नहीं आती।
हम्म
यह विशुद्ध आपराधिक घटना है राष्ट्रद्रोह की।
जी।
और पुलिस ने 208 में आपको बता दूँ, 208 अरेस्ट इसमें किए हैं।
हम्म
31 लोगों पर हत्या और बलवा का मुकदमा कायम हुआ है। बयासी लोग अलग से जेल गए, इक्यावन पर धारा 144 की कार्रवाई हुई है, 40 प्रिवेंटिव अरेस्ट अलग हुई है।
हम्म
जिस दिन की घटना उस दिन चार मुकदमे लिखे गए, 11 अरेस्ट हुई और 24 प्रिवेंटिव अरेस्ट की गई।
हम्म
पुलिस पूरी मुस्तैदी के साथ ट्रैक वन पे भी काम कर रही है लाइन ऑर्डर के, और ट्रैक टू पे जो अमन कमेटियों के माध्यम से संवाद का
जी जी हाँ। नहीं तो पुलिस अगर सब कुछ कर रही थी, आप क्योंकि आपके अंडर में गाइडेंस में कर रही है, तो ये तस्वीरें फिर क्या बयां कर रही, जो किस तरीके से वहां पर प्रदर्शन हो रहा है, कितनी गिरफ्तारी हो रही, पहले दिन से आखिर क्यों नहीं कंट्रोल कर पाई?
नहीं, पहले दिन ही कंट्रोल करने की स्थिति आ गई थी, ऐसा कुछ भी नहीं था।
हाँ जी, तीसरे दिन, तीसरे दिन स्थिति फिर ड्रोन कैमरे से निगरानी तक की क्यों आई तीसरे दिन?
लेकिन अगर कहीं पर रोड साइड मर्डर होगा, कहीं रोड साइड मर्डर होगा तो रिएक्शंस होते हैं, bound to happen, bound to happen.
हाँ जी जी ji चलिए मनोज जी, पहले दिन से अगर शायद इतनी टाइट व्यवस्था होती तो शायद ड्रोन कैमरे की जरूरत ना पड़ती, ड्रोन से निगरानी की।
वही देखिए, बिल्कुल क्लियर कट बात आलोक जी आ गई सामने, जो कि आज एक दंगे को किस तरह परिभाषित कर दिया गया।
हाँ।
मैं भाजपा के साथी से यह पूछना चाहता हूं, दंगे को कैसे आप जस्टिफाई करेंगे, उसकी क्या डेफिनेशन है, किस तरह किस दंगा होता है? क्या भाजपा हर चीज पहली बार तो करने की बात करती, हर चीज नए तरीके से प्रस्तुत करने की बात करती, तो क्या 26 जनवरी के दिन शायद उत्तर प्रदेश में पहली बार दंगा हुआ है और पहली बार किसी की मृत्यु भी हुई है?
हम्म
आप किस तरह की अपने फ्लेवर को राष्ट्रभक्ति से जोड़ रहे हैं, अपने फ्लेवर को राष्ट्रभक्ति से जोड़ते हैं, और आपके नेता क्या कहते हैं?
ये यही सीरियसनेस ऑफ the situation है, यही सीरियसनेस ऑफ the situation है कि पहली बार 26 जनवरी को तिरंगा लेकर के आपराधिक घटना में गोली मार दी जाती है।
आपके नेता कहते हैं कि ये प्रशासन की चूक है, हमारी सरकार होती है तो समाजवादी पार्टी के मुख्यमंत्री की चूक होती है।
जी चलिए एक बहुत बहुत अहम सवाल का जवाब अजय जी से लेंगे, जो कि जो कि अमित जी ने भी कहा कि इस दंगे को कहीं ना कहीं राष्ट्रभक्ति से जोड़ करके देखना और अपनी कमियों को कहीं ना कहीं छिपाना।
किस तरह की बात है?
अब देखिए, राजनीतिक दल हैं, अगर कोई उसको है तो राष्ट्रभक्ति कहेंगे, दूसरे वक्त कहेंगे कि साहब ये दंगा है।
हाँ,
नहीं तो 26 जनवरी को और क्या कहा जाएगा?
लेकिन हाँ नहीं, मैं मैं उसी को कह रहा हूँ,
जी
राष्ट्रीय विवेक का दिवस है, राष्ट्रीय स्वाभिमान का दिवस है।
राष्ट्रीय विवेक का तिरंगा निकला, अब उसमें क्या बात हुई भाई, तिरंगे का अपमान हुआ या वहाँ पर कोई भगवा झंडा था, अब जैसी तमाम बातें आ रही, ये एक जांच का विषय।
हम्म जी
लेकिन दंगा है या नहीं है, तो राज्यपाल जी ने आज क्यों कह दिया कि मुझे इस हिंसा पर दुख है?
जी।
आखिर हिंसा का मतलब क्या होता है?
कलंक बोल, कलंक है।
बिल्कुल, राज्यपाल राज्यपाल महोदय की जरा मैं बाइट जरा अपने सहयोगी अश्विनी से कहूँगा कि जरा वो प्ले करें, ताकि हमारे जो राज्यपाल महोदय राम नाईक महोदय ने जिस तरीके से दुख व्यक्त किया है और साफ तौर पर लगातार केशव प्रसाद मौर्य की बात करें, राज्यपाल राम नाईक की तमाम सारी जो प्रतिक्रियाएँ सामने आ रही, जरा मैं सुनवाना चाहूँगा।
कठोर से कठोर कार्रवाई होगी कासगंज घटना के दोषियों के खिलाफ, कठोर से कठोर कार्रवाई होगी। कोई तिरंगा यात्रा पर अगर हमला करेगा तो भारतीय जनता पार्टी की सरकार में वो बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। अगर भारतीय जनता पार्टी की सरकार के इशारे पर निकाला गया है और ऐसा आरोप विपक्ष के लोग जो लगा रहे हैं, तो तिरंगा हर घर में, हर गली में, हर गाँव में, हर बच्चे और बूढ़े और नौजवान के हाथ में रहता है, वो रहेगा। उसके लिए हमें विपक्ष के परमिशन की आवश्यकता नहीं। धन्यवाद।
कासगंज हुआ वो किसी को भी शोभादायक नहीं है। किसने प्रारंभ किया, किसने बाद में जवाब दिया, ये बात तो इंक्वायरी के तहत बाहर आएगी, लेकिन निश्चित तौर पर वहां के जो घटनाएं हुई उत्तर प्रदेश के लिए एक कलंक के रूप में हुई है। सरकार उसकी जांच कर रही है और कड़े से कड़े रुख लेकर ऐसे जो लोग शांति के साथ संघर्ष करते हैं, शांति को बदनाम करने की कोशिश करते हैं, उनकी जितनी निंदा की जाए वो कम है। मैं चाहता हूं कि सरकार इसके और तफसील में जाकर इसकी जांच करे।
तो ये भी कहीं ना कहीं एक विडंबना ही है। इस सवाल का मैं जवाब अमित जी से लेना चाहूँगा। अमित जी, राज्यपाल एक गरिमा में पद होता, वो इस घटना को कलंक कह रहे हैं और आप राष्ट्रभक्ति से जोड़ रहे हैं।
नहीं नहीं, मैंने बिल्कुल, आप सुन लीजिए आलोक जी, आप अभी मैं जिस सांप्रदायिक विषय की चर्चा आप कर रहे थे, दोनों बाइट मैंने सुनी, प्रदेश के संवैधानिक प्रमुख की बाइट को भी सुना और प्रशासनिक व्यवस्था के अंदर जो उप मुख्यमंत्री हैं उनकी बाइट को भी सुना, कहीं सांप्रदायिक वर्ड का जिक्र नहीं था, नंबर एक।
जी हाँ, नहीं नहीं, सुना दीजिए आप। हाँ जी हाँ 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 हम्म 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 जी
नंबर दो, मैंने खुद पहले आप रिवाइंड करके देख लो, मैंने कहा कि उत्तर प्रदेश के अंदर अगर 26 जनवरी के अंदर तिरंगा लेके चलने पर गोली लग जाए और कोई आदमी मरे तो यह गंभीरतम घटना है, लोकतंत्र के अंदर एक चुनौती है।
जी जी
ये मैंने कहा। अब शब्द सबके अलग हो सकते हैं, कोई यहाँ पर थियोक्रेटिक स्टेट नहीं है कि एक वोकैबुलरी कॉमन let down कर दी जाएगी और हर आदमी तोते की तरह रिहाट्रिक उसी को बोलेगा।
जी जी हम्म जी चलिए, लेकिन मन की भावनाओं को साफ तौर पर पढ़ा जा सकता है कि किस तरीके से कहीं कोई कलंक बोल रहा है तो कोई राष्ट्रभक्ति से जोड़ के देखा जा रहा है। मैं इस सवाल का जवाब जरा अजय जी से लेना चाहूँगा।
हाँ लोग, अब वहाँ क्या परिस्थितियाँ नहीं, फिर मैं वो कह रहा हूँ कि महामहिम ने तो इसको कलंक, इस घटना को कलंक कहा, उन्होंने सांप्रदायिकता और उसका कोई नाम नहीं लिया।
हम्म। हम्म।
लेकिन जिस तरह की बात है, हम चलिए हम तिरंगा लेकर के जा रहे हैं, कोई अनावश्यक रूप को तो हमको गोली नहीं मार देगा, या हम दस लोग तिरंगा लेकर के जा रहे हैं।
जी।
देखिए, हम मैं कोई उस राजनीतिक दल से हटके हम दस लोग जा रहे हैं, हम नहीं 26 जनवरी वैसे ही जा रहे हैं तिरंगा लेकर के, और हम भारत माता की जय बोलते हुए चले जा रहे हैं।
हम्म।
मुझे नहीं लगता कि कोई हम पर आक्रमण करेगा, और अगर कोई करता तो उससे बड़ा राष्ट्रद्रोही नहीं हो सकता।
जी।
लेकिन कहीं ना कहीं कोई कारण उस समय हुए होंगे। तमाम प्रभात फेरियाँ निकलती रही इसके पहले, लेकिन प्रभात फेरी में कभी कोई इस तरह की बात हुई मेरी समझ में आज तक नहीं आया।
जी।
अब कोई बात रही होगी वहां की, क्या व्यक्तिगत दुश्मनी होगी
जी।
जी, ये हो
क्या?
जी।
सकता है पूरे उत्तर प्रदेश में तिरंगा निकला, कहीं गोली नहीं चली,
जी।
हाँ,
वहाँ गोली चली ना।
जी।
मैं कह रहा हूँ इसीलिए एक
तो मैं यही तो
जी।
आपराधिक घटना है जो राष्ट्रद्रोह की श्रेणी में है।
चलिए, मैं श्री मैं श्रीधर जी से कहूँगा कि पीएसी और आरएफ की टुकड़ियाँ भी तैनात कर दी गई थी, लेकिन उसके बावजूद भी तीन दिन लग गए स्थिति को नियंत्रण करने में। आखिर किस तरीके से, ये तो कहीं ना कहीं पुलिस महकमे पर साफ तौर पर सवाल उठ रहा है और सवाल के साथ साथ बड़े बदलाव की जरूरत है, क्योंकि आने वाले समय में इस तरीके की घटनाओं को कैसे पुलिस आखिर कंट्रोल करेगी, अब तो बड़ा सवाल ये है।
हाँ, इसीलिए मैंने कहा आपसे कि इस पूरे मामले की एक केस स्टडी कराई जानी चाहिए एक ऐसी कमेटी द्वारा जो कोई वरिष्ठ विधायक जिसका अध्यक्ष हो और दो तीन आईपीएस अफसर उसके सदस्य हों, ये कमेटी इसका अध्ययन करे, अध्ययन करके इसकी एक रिपोर्ट तैयार की जाए और ये अन्य राजनीतिक दलों को भी दिया जाए और संबंधित जो उत्तरदायी अधिकारी हैं उनके लिए भी एक डायरेक्शन जारी होना चाहिए।
हाँ। हम्म। जी।
इस पूरे मामले में मजिस्ट्रियल जांच होनी चाहिए और चूंकि तमाम दुष्टों ने मिल करके उस जिले की शांति व्यवस्था को भंग किया, लोक व्यवस्था को भंग किया है, तो राष्ट्रीय सुरक्षा अधिनियम के तहत कम से कम 20-25 लोगों को अब तक बंद कर दिया जाना चाहिए था, नहीं निरुद्ध किया गया।
चलिए, रासुका के तहत भी कार्रवाई की बात की जा रही है, लेकिन बड़ी बात, बड़ा सवाल यही कि इस घटना से सरकार ने क्या कुछ सबक लिया है।
ये।
मेहमान हमारे साथ बने हुए हैं, बड़ी बहस जारी है, एक छोटे से ब्रेक के लिए रुक रहे हैं, फौरन हाजिर होते हैं।
अवैध
अभी तक जो हमारी जानकारी है, ये घटना आकस्मिक रूप से घटी।
अवैध असलहे लोगों ने वहाँ जमा करके रखे हुए थे। पुलिस ने क्या उससे पहले से सर्च या तैयारी नहीं हुई थी छब्बीस जनवरी के मद्देनजर?
देखिए, पुलिस ने अपनी तैयारी जो 26 जनवरी के मद्देनजर की जानी थी वो करने का प्रयास किया है। हो सकता है कि जो असले मिल रहे हैं कुछ लोगों ने स्टोर किया हो। तो ये सारी चीज़ें जो है जब इन्वेस्टिगेशन होगी तो ये इस बात की तह तक हम लोग पहुंचेंगे कि अगर सुनियोजित साजिश किसी की है या नहीं है, और है तो कौन लोग हैं, उनको बेनकाब किया जाएगा।
राजनीतिक दलों के उनके लिए प्रतिबंध था वहाँ पर, अब जा सकते हैं लोग।
वो आवश्यकता अनुसार जिला प्रशासन तय करता है। 144 के अधीन जिला प्रशासन को यह अधिकार है कि कौन किसके आने या जान ना जाने से वहाँ की कानून व्यवस्था विपरीत रूप से प्रभावित होगी तो वो तय करेगा, निर्णय लेगा।
कितनी फोर्स अभी भी अभी क्या वो फोर्स वहाँ पे तैनात रहेगी जो अफसर भेजे गए वो वहाँ पे रहेंगे और कितनी कार्रवाइयाँ की गई अभी तक?
सात कंपनी पीएससी, दो कंपनी आरएएफ इस समय है। उसके अतिरिक्त आप अवगत हैं कि वहाँ पे दो जोन और छह सेक्टर बांटे गए हैं और पर्याप्त संख्या में सिविल पुलिस के अधिकारी कर्मचारी एडिशनल एसपीसीओ लगाए गए हैं जो अभी तक यथावत बनी हुई है।
हम अभी कासगंज इसलिए नहीं जाना चाहते हैं कि आरोप हम पे भी लगा देंगे, लेकिन जब माहौल ठीक हो जाए तो मैं जरूर कहूँगा और मुझे मौका मिला तो मैं खुद गुप्ता परिवार से पहले मिलूँगा।
देखिए क्या क्या पीड़ितों को सरकार से मांग करते
मैं मिलूँगा उन गुप्ता परिवार से। मैं जानना चाहता हूँ कि आखिरकार क्या वजह है, ये नाराजगी क्यों आ रही है इतनी, क्या कारण था?
कि सरकार से मांग सरकार से मांग करते पीड़ितों को मुआवजा मिलना चाहिए।
मैं ये कहता हूँ सरकार जो डंका बजाती थी कि समाजवादियों की सरकार में तो दूसरे तरह की मदद होती है, आप उसकी मदद करें और एक नौजवान उस परिवार का खोया है, कम से कम 50 लाख रुपए की मदद सरकार को करनी चाहिए।
तो अखिलेश यादव को भी आपने सुना, पीड़ित के जो परिजन हैं, मृतक के परिजन, उनके लिए कहीं ना कहीं मुआवजे की घोषणा की बात की है। मैं मनोज जी के पास आ रहा हूं। मनोज जी, जब मुआवजे की रकम लेकर के प्रशासन के अधिकारी पहुंचे तो, तो पीड़ित परिवार ने मना कर दिया। आखिर अब अगला विकल्प क्या है फिर?
देखिए, उनकी जैसी की मांग है कि आदित्य योगीनाथ जी जाएं, अगर वो नहीं जा सकते तो सिंपल, कई बार ऐसा होता है कि मुख्यमंत्री चाहें तो उनके परिवार को लखनऊ भी बुला सकते हैं और उनसे मिल सकते हैं, उन्हें आश्वासित कर सकते हैं और उस परिवार की जो भी मांग है, चूंकि बीजेपी तो नौजवानों का इस्तेमाल करती है, उन्हें इस तरह की ट्रेनिंग दी जाती है, इस तरह का उनको माहौल बनाने की कोशिश की जाती, राष्ट्र वो छद्म राष्ट्रवाद इस तरह कूट कूट के भरा जाता है कि वो मरने मारने पे
हम्म हम्म हम्म
छब्बीस जनवरी को तिरंगा फहराना छद्म राष्ट्रवाद है।
उतारू हो जाते हैं। आप फिर बात गलत बात कह रहे हैं अमित जी।
नई परिभाषाएँ देश लोकतंत्र में सुनने के लिए तैयार रहे।
वो 26 जनवरी में मेरा बचपन बीत गया, मैंने भी प्रभात की फेरिया करी, मैंने भी भारत माता की जय बोला है, हमने भी 26 जनवरी अमर रहे के नारे लगाए हैं। आप एक नया चलन लेके आए, और वो कौन सा चलन? जो किसी को चिढ़ाता हो, जो किसी को परेशान करता हो, इस
यानी 26 जनवरी को
ये मनोज जी, ये तो
तरह के लाभ।
तिरंगा हिंदुस्तान की सड़कों पे लाना किसी को चिढ़ाना है, ये नई डेफिनेशन है डेमोक्रेसी की।
ऐसा लग रहा है कि मनोज जी, मनोज जी, ये तो ऐसा लग रहा है कि कि आप लोग आग में, मनोज जी, इस आपके इन बयानों से तो लग रहा है आप आग को शांत करने के लिए आग में घी डालने का काम कर रहे हैं।
नहीं नहीं नहीं, देखिए हम ये बात कह रहे हैं, इस बात को समझना है।
हाँ जी।
हम कभी-कभी टीवी पे सिर्फ लच्छेदार बातें कर सकते हैं, ओपनली बात कहनी चाहिए, कहना चाहिए।
हम्म।
हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने 50 लाख की बात करी है, अगर 50 लाख रुपए आप नहीं दे सकते हैं तो आप असमर्थता जता दीजिए।
हम्म।
उसके परिवार को आप, उनकी माता जी की क्या हालात हैं। अब तक योगी जी इतने सरकारी काम कर रहे हैं, क्या उस परिवार को नहीं बुला सकते थे क्या? क्यों नहीं आप बुला रहे हैं? क्यों शांत नहीं कर रहे हैं? क्यों उनके मन में जो इतनी आग उठी हुई है, शहीद का दर्जा मांग रहे हैं तो शहीद का दर्जा दीजिए ना।
चलिए, सरकार की तरफ से प्रतिनिधि बैठे हैं मुआवजे की रकम को लेकर के, और अब पीड़ित परिवार ने मुआवजे की जो 20 लाख रुपए की रकम थी उसको मना कर दिया। अब अगला विकल्प अब क्या बचता है अमित जी?
आलोक, घटना की संवेदनशीलता पे विचार करते हुए टिप्पणी करूँगा, राजनीतिक नहीं।
हम्म जी बिल्कुल।
किसी ने मृतक के परिवारजनों ने जो राशि गई, मैं उसे मुआवजा शब्द का इस्तेमाल नहीं करता हूँ, उस राशि के कम या ज़्यादा होने पर आपत्ति नहीं की।
हम्म
ऐसी परिस्थितियों में परिवार की जो मना स्थिति रहती है कि मनी आपकी घटना को इक्वेट नहीं कर सकता है, तात्कालिक प्रतिक्रियाएँ आती हैं, वह सिर माथे हैं और ये सरकार संवेदनशील सरकार है, स्थितियाँ वहाँ की नॉर्मलाइज हो जाए।
जी
मुख्यमंत्री जी स्वयं पूरे प्रकरण को व्यक्तिगत रूप से, मैं आपकी रिपोर्ट भी देख रहा था ना कि योगी जी सीधे मोर्चे पे लग गए हैं, तो मुख्यमंत्री पूरे तौर पे घटना के प्रति संवेदनशील है।
जी जी। चलिए, अमित जी ने एक बहुत अच्छी बात कही कि मुख्यमंत्री जी खुद इस मामले में हस्तक्षेप कर रहे हैं, इंटरफेयर किया उन्होंने, खुद इस मामले को संज्ञान में लिया।
और
जरा इस सवाल का जवाब मैं श्रीधर जी से लेना चाहूंगा। श्रीधर जी, मुख्यमंत्री जी जैसा कि अमित जी ने भी कहा, खुद इस मामले को संज्ञान में लिया और अधिकारियों को दिशा निर्देश दिए और शांति बनाए रखने की लोगों से अपील की। लेकिन सवाल बड़ा यह है कि मुख्यमंत्री जी को आखिरकार खुद आना पड़ा, जो अधिकारी हैं वो, इसका मतलब तो यही हुआ कि काम ठीक से नहीं कर रहे हैं। ये तो ये संदेशा कहीं ना कहीं गया पुलिस महकमा।
ये इसका मतलब नहीं है, लोकशाही के अंदर एक मुख्यमंत्री जवाबदेह होता है और उस जवाबदेही के साथ संवेदनशीलता भी होती है।
नहीं नहीं, कहने का मतलब नहीं है, जो संदेशा जो लोगों में जाना जा रहा है, संदेशा में लोगों में जा रहा है कि अधिकारी वर्ग है वो अफसरशाही काम नहीं कर रही है, इसका मतलब ये है इसका जी जी
वो ये संवेदनशीलता नहीं होती कि मुजफ्फरनगर में दंगा होता रहे और शिल्पा शेट्टी का डांस मुख्यमंत्री देखता रहे,
हाँ तो फिर मैं
जी ठीक है,
यह
आपकी
मुझे इस सवाल का
संवेदनशीलता नहीं
जानकारी के लिए
जवाब लेने
होती,
बता दूं,
दीजिए।
यह
आपकी जानकारी के
चलिए
संवेदनशीलता नहीं होती।
आज कासगंज के विधायक,
संवेदनशीलता यह होती है
ठीक है
आज कासगंज के विधायक कैलाश खेर के गाने सुन रहे थे, वहां का ही
कि घटना के प्रति मुख्यमंत्री अपनी व्यक्तिगत जवाबदेही तय करके लगा रहे।
ठीक है
विधायक क्या
यह है
ठीक है ठीक
कर रहे हैं?
मुख्यमंत्री की,
है, मुझे
वहां से 20 किलोमीटर की दूरी पे
यह है मुख्यमंत्री की
देखिए चीखने चिल्लाने से
आप क्या, अरे
संवेदनशीलता,
काम नहीं होगा,
लखनऊ महोत्सव बंद करा
यह है मुख्यमंत्री
सवाल का
दीजिए, बंद
की संवेदनशीलता।
जवाब दीजिए मुझे इस सवाल का,
करा दीजिए लखनऊ महोत्सव, सारे
यह नहीं कि सेफई में
ठीक है, एक
प्रोग्राम बंद करा
ठुमके देखे जाए,
एक करके, एक एक करके रुक जाइए।
दीजिए, गोरखपुर का महोत्सव बंद करा
सेफई में ठुमके
मनोज जी
दीजिए।
देखे जाए,
आप
आप अपनी बात
ये ये
क्यों कर रहे हैं?
देखिए, मैं दोनों राजनीतिक दलों से
संवेदनशीलता नहीं है।
देखिए
इसीलिए बात नहीं कर रहा हूं अभी, एक एक करके
वो हमको लेसन देंगे
बिल्कुल
जवाब दीजिए,
जो
लेसन
इतना
मुजफ्फरनगर के दंगे में
देंगे।
एग्रेसिव होने की जरूरत नहीं है।
ठुमके देख रहे थे बाबू मोर्चे,
हाँ, आज आपके विधायक
जी जी चलिए
वो
क्या कर रहे हैं?
ठीक है, एक एक करके मैं
वो हमको बताएँगे।
25 किलोमीटर की दूरी पे क्या कर रहे हैं?
सवाल पूछ रहा हूं ना। चलिए मैं देखिए मनोज जी और अमित जी, आप लोगों से मेरी गुजारिश है, मैं जब सवाल करूं तब आप, क्योंकि तमाम सारे दर्शक जो देख रहे होंगे ना, वो एक हेल्दी बहस है, हमने ऐसे पैनल को बुलाया है जो जिन्हें लोग सुनना चाहते हैं, समझना चाहते हैं, इसीलिए मैं ऐसे सवाल कर रहा हूं। मेरा सवाल श्रीधर जी से ही था। श्रीधर जी, मैं चाहूंगा कि आप इस सवाल का जवाब दें कि अधिकारी क्या काम नहीं कर रहे जो मुख्यमंत्री जी को खुद आना पड़ा, इस सवाल का जवाब दीजिए मुझे जरा। हाँ हाँ जी,
नहीं नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है, लेकिन यह है कि मुख्यमंत्री जी की महानता है कि उन्होंने इस मामले को स्वयं टेकअप किया।
हम्म
लेकिन मेरी अपनी राय है कि कासगंज की घटना ये न तो केवल एक छोटा सा रायट है, ना ही एक दुर्घटना है, ये एक टेस्ट है। अगर कासगंज में बुरी तरह से कुचल नहीं दिया गया उपद्रवी तत्वों को, तो ये बहुत जल्दी गंज डोंडवारा अलीगढ़ होते हुए बनारस पहुंच करके इलाहाबाद से मेरठ तक ये पूरी चेन बनने वाली है।
जी। हम्म। हम्म।
मैं ये देख रहा हूँ, आज़ादी के बाद से किसी भी सरकार ने इंडियन पुलिस एक्ट अठारह सौ इकसठ की धारा 15, 16, 17 का कभी उपयोग नहीं किया।
जी।
और तमाम बड़े अधिकारी, वरिष्ठ अधिकारी और तमाम सरकार के लोग भी ये कहते रहे कि इस एक्ट को ख़त्म कर दिया जाए क्योंकि ये डेढ़ सौ साल पुराना हो गया है, अंग्रेज ने बनाया था।
जी।
भाई आपने उस एक्ट की तीन धाराओं का कभी उपयोग ही नहीं किया। वो तीन धाराएं ये हैं जो ये डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट को अधिकार देती हैं कि वो ये रिपोर्ट करेगा कि शांति व्यवस्था बहाल करने के लिए पुलिस के ऊपर कितना व्यय किया गया, वो सारा रुपया उस पूरे इलाके से सामूहिक जुर्माने के तौर पर वसूल किया जाए।
बिल्कुल, और उस एक्ट जी। जी।
सरकार को ये अधिकार है कि वो वसूली किसी से ज़्यादा कर सके, किसी से कम कर सके, किसी को छोड़ सके अथवा बिल्कुल ना वसूल सके, लेकिन वो रुपया वसूल किया जाना चाहिए।
जी।
क्योंकि कभी ये प्रयत्न नहीं हुआ, सबके दिमाग इसमें हो जाते हैं गड़बड़ उपद्रवियों के, और वो फिर बाद में अकड़ करके आकर के एसपी के यहाँ बैठ जाते हैं।
जी। जी।
तो ये वसूली होनी चाहिए और ये वसूली करने के लिए बकाया भू राजस्व की तरह वसूली की जाती है। बकाया भू राजस्व का मतलब है कि अगर उसने बारह रुपया पचास पैसा जो उसके हिस्से पड़ता था नहीं दिया तो घर की कुर्की कर दी जाएगी। इस बात को भली भांति समझना चाहिए और मेरी अपनी राय है कि सरकार को एक बार हिम्मत दिखाना चाहिए और ये वसूली करनी चाहिए।
चलिए, सरकार को हिम्मत दिखाने की जरूरत। अब आज की डिबेट का सबसे अहम सवाल मैं वरिष्ठ पत्रकार अजय जी से पूछूंगा। अजय जी, रोम जल रहा था तो नीरो बांसुरी बजा रहा था। जब पिछली बार जब मुजफ्फरनगर में दंगा हुआ था तो सैफई महोत्सव को लेकर के यही सरकार जो थी जब विपक्ष में थी तब निशाना साधी थी। इस बार भी तो कुछ ऐसी तस्वीर देखने को मिली जब कासगंज में किस तरीके से वहां पर दंगे भड़क रहे थे और यहां पर अवध शिल्पग्राम में किस तरीके से युवा महोत्सव, लखनऊ महोत्सव मनाया जा रहा था वहां पर।
हाँ, लोग दोनों परिस्थितियों में फर्क है, उसमें मैं कोई राजनीतिक नहीं, लेकिन एक बात बताइए, जैसा श्रीधर जी ने कहा बहुत सही कहा, मुख्यमंत्री जी को आगे आना पड़ा, इसमें कोई ऐसा नहीं कि प्रशासनिक फ्लोर है।
हम्म। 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 हम्म।
मुख्यमंत्री जी एक मुखिया होने के नाते अगर उनको मॉनिटरिंग करनी चाहिए, कहाँ कहाँ कमियां आई ये उनको देखना चाहिए, और उन्होंने अपने फर्ज का निर्वहन किया।
हम्म।
एक बात और, जो भी दंगा होता है इसके पहले हुए जांच आयोग बने, मुजफ्फरनगर दंगे की जांच रिपोर्ट आ चुकी है, लेकिन शासन और प्रशासन वो रखे हुए विधानसभा में तक में प्रस्तुत नहीं हुई। उसमें बड़ी अच्छी बात कही, मैंने देखी वो रिपोर्ट, उसमें यह कहा गया कि दंगा पीड़ित क्षेत्रों से जिन जिन लोग वो थे उनसे जुर्माना वसूला जाए, और जैसा कहा उसका सुझाव दिया गया, लेकिन उससे भी सरकार ने कोई नसीहत नहीं ली।
हम्म। जी। हम्म।
मेरा यही है कि अब ठीक है लखनऊ महोत्सव हो रहा है, स्वाभाविक रूप से पहले से ही ये तय था, अचानक उसके लिए तय नहीं हुआ, लेकिन सैफई महोत्सव हुआ, वो उनका अपना परंपरागत। लेकिन सबसे बड़ी बात है, इस चीज से सीख ली जानी चाहिए।
जी।
और अगर इसको बहुत कड़ाई से नहीं कुचला गया और कहीं ये आज तो ठीक है, शांत है पुलिस के दबाव, लेकिन अगर ग्रामीण क्षेत्रों में पहुंची, मुजफ्फरनगर का दंगा भी यही था कि जब वो ग्रामीण क्षेत्रों में फैल गया तो फिर रोके नहीं रुका है।
फैल गया। जी जी।
तो इसको सख्ती से करना चाहिए और इन सब पर रासुका लगाना चाहिए, दोनों वर्ग के लोग।
बिल्कुल, और इस पर कहीं ना कहीं राजनीति हरगिज नहीं करनी चाहिए।
जहां
चलिए अब मैं जरा तमाम सारी चीजों का जिक्र करते हुए फाइनल कमेंट के तौर पर अगर आऊं कि अब क्या होना चाहिए, तो अमित पुरी जी, अब सवाल यह कि चलिए जो भी कुछ हुआ इस घटना से सरकार ने सबक क्या लिया और किस तरीके से परिवर्तन करने की जरूरत है, जांच की जरूरत है ताकि लोगों में डर बैठे और इस तरीके की घटनाओं की आने वाले समय में पुनरावृत्ति ना हो।
नहीं, उसमें से काफ़ी चर्चा आपकी आज की डिबेट में श्रीधर जी ने भी इशारा किया कि भाई 26 जनवरी की परेड के समय जो एक रस्मी व्यवस्था चल रही है कि पुलिस अधिकारी परेड ग्राउंड में सारे रहे, उसमें कहीं ना कहीं अब नई परिस्थितियां जो उत्पन्न हो रही हैं और चूंकि आबादी का आयाम भी बढ़ा है और चुनौतियां भी बढ़ी हैं, तो वो सारे परिप्रेक्ष्य पे जो चर्चा पैनल के अंदर हुई, मुझे लगता है वो काफ़ी सारे सुझाव ठीक थे और कुछ मात्रा में इसमें मुझे कहने में कोई दिक्कत नहीं है, साजिश हो या कुछ भी हो, राष्ट्रद्रोह हो या आप उसे सांप्रदायिक घटना कहें, लेकिन कहीं ना कहीं इंटेलिजेंस के इनपुट्स को और शार्प करने की और तीखा करने की आवश्यकता है।
हम्म हम्म जी जी। हम्म हम्म। जी। हम्म। जी। जी।
और ये सारे विषय जो आए हैं निश्चित रूप से इस पे सम्यक रूप से विचार करके आगे एक इसे एक टेस्ट केस के रूप में डेवलप करके आगे बढ़ने की एक समय की आवश्यकता और मांग है, कॉल ऑफ the day है और उस पर सरकार आगे चलेगी।
जी। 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 श्रीधर जी, अगर बात करें इंटेलिजेंस के जो इनपुट हैं उनमें कहीं ना कहीं बदलाव की जरूरत है, तो शुरुआत आखिर कहां से हो श्रीधर जी?
आप बिल्कुल सही कह रहे हैं और वास्तव में लोकल इंटेलिजेंस यूनिट को क्या करना चाहिए ऐसे मौके पर, ये पहले से तय है।
हम्म। जी।
ये उस यूनिट का फेल्योर है जो वो उन निर्देशों का पालन नहीं कर पाई। तो उसमें ऐसा कुछ भी नहीं है कि वो पहले से निर्देश नहीं है, पहले से निर्देश मौजूद हैं और उन निर्देशों को सुधारा जाएगा। इंटेलिजेंस डिपार्टमेंट ये काम बराबर करता रहता है और ये डायरेक्शन जारी होगा उनके यहाँ से। लेकिन इस संबंध में पूरे मामले की केस स्टडी की जानी चाहिए और एक वरिष्ठ विधानमंडल का एक वरिष्ठ सदस्य की अध्यक्षता में कुछ पुलिस अफसरों की एक कमेटी बनाई जानी चाहिए जो इस चीज़ को देखे कि इसमें क्या करना है।
जी। जी चलिए मनोज जी, अगर देखिए कितने अच्छे अब सुझाव आ रहे हैं, बहुत एक स्वस्थ बहस कहीं ना कहीं चल रही है, लोग एक दूसरे की बात सुन रहे हैं और सबसे बड़ी बात जो हमारे हजारों करोड़ों जो दर्शक हैं वो भी सुन रहे होंगे। सवाल लेकिन यह है कि कहीं ना कहीं ऐसे मामलों में विपक्ष को राजनीति नहीं करनी चाहिए, सियासत नहीं करनी चाहिए। हालाँकि आप लोग एक तरफ आजकल तहसील स्तर पर, जिला स्तर पर कर रहे हैं, आलू को लेकर के बात करें, लॉ एंड ऑर्डर को लेकर के बात करें, लेकिन कहीं ना कहीं जो सत्ता पक्ष भी आरोप लगा रहा है कि आप लोग कहीं ना कहीं सियासत कर रहे हैं, तो कहीं जवाब देने का बनता है आप लोगों को कहीं ना कहीं कि नहीं, दोनों लोग कहीं ना कहीं हम इसका साथ देंगे और इस तरीके की घटनाओं की पुनरावृत्ति नहीं होनी चाहिए। आप लोगों के दिमाग में कभी ये चीज क्यों नहीं आती है, इस तरीके की बात क्यों नहीं सामने आती है? हमेशा मुजफ्फरनगर दंगों का उदाहरण, तमाम सारी चीजों का उदाहरण। अगर हम एक हेल्दी बहस कर रहे हैं तो आज कहीं ना कहीं वर्तमान समय में जरूरत है सत्ता पक्ष और विपक्ष दोनों को मिलकर के कहीं ना कहीं इस तरीके की घटनाएँ ना हो दोबारा।
देखिए, हमारा विपक्ष का एक दायित्व है कि जिन मुद्दों पे सरकार सो जाती है उन मुद्दों पे हम आवाज़ बुलंद करें, जिससे सरकार जागे उस पे काम करे।
हम्म हम्म हम्म
हम राजनीति नहीं कर रहे हैं। अब अगर हम कासगंज की बात करते हैं आलोक जी, तो हमने राजनीति नहीं की, हमारा कोई वहाँ लीडर नहीं गया, हमने इस पे बहुत ज़्यादा माइलेज लेने की कोशिश नहीं की है।
हम्म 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 नहीं तो आप लोग आजकल क्या कर रहे हैं, आलू को लेकर के किस तरीके से हो हल्ला मचा हुआ है?
आप बताइए कि दंगा होने के बाद, देखिए मैं आपको पहले कासगंज पे एक मिनट में क्लियर कर दूँ कि अगर उस गुप्ता लड़के की मृत्यु हुई, इसके बाद दो दिन
हाँ हाँ जी हाँ हाँ हम्म
अगर अगर क्या मृत्यु नहीं हुई?
क्यों जला, क्यों जला, क्यों जला?
नहीं, इस पे अगर क्या है?
कौन लोग थे बस फूकने वाले?
इस पे अगर क्या है? अगर गुप्ता की मृत्यु हुई।
वो वही बीजेपी के लोग थे।
नहीं, अगर गुप्ता की मृत्यु प्रश्नवाचक चिन्ह है क्या?
अरे अगर हाँ, उस हाँ मैं कह रहा हूं प्रश्नवाचक चिन्ह ये है, आप दो दिन तक कासगंज को क्यों जलने दिए?
क्या प्रश्नवाचक चिन्ह है? अगर का क्या मतलब है? अगर का क्या मतलब है? क्या इस देश में हिंदू का मरना अगर में नापा जाएगा?
कासगंज अरे फिर वही बात है, दो दिन तक
क्या इस देश में हिंदू का मरना
सर एक एक करके
कासगंज जला
अगर में नापा जाएगा?
इतना सर
क्योंकि ये दंगे
क्वेश्चन मार्क
इतना
का माइलेज
लगेगा।
उत्तेजित होने की जरूरत
बीजेपी को
क्वेश्चन मार्क लगेगा क्या?
नहीं है।
लेना है, इसलिए
ये अगर अगर
अगर का क्या मतलब है?
अगर का मतलब यह
आप
अगर का क्या मतलब है?
है कि आप
सरकार की तरफ से
अगर का क्या
जलाई देते
आप आए, ये,
मतलब है?
हैं, आप दंगा
ये इतने उत्तेजित
अगर का
होने देते हैं,
होने की
क्या मतलब है?
यही
जरूरत नहीं है। चलिए
अगर का क्या
मतलब है,
मैं मुझे लगता है अजय
मतलब है?
यही मतलब है
जी ठीक है ठीक है, एक एक करके
इस सांप्रदायिक
कि आप
एक एक करके
की तरफ़
जीएसटी लगाने
बोलिए।
अगर का क्या मतलब है?
के बाद, पैरामिलिट्री
आप लोग सदन में भी ऐसे
अगर
फोर्स लगाने के
यही हाल
का क्या मतलब है?
बाद कैसे
करते हैं, आप लोग
क्या
गाड़ियां जली,
सदन में भी
मतलब है अगर का?
यही मतलब है
यही करते हैं। वहां पर
क्या अगर का मतलब है?
कि आप दंगा कराना
सर
अगर का
चाहते हैं,
एक मिनट,
क्या मतलब है?
सिर्फ दंगा कराना चाहते हैं।
सर एक मिनट, चलिए एक एक मिनट। देखिए आप अजय जी, अजय जी, अजय
उन्नीस में आपको बताने के लिए कुछ नहीं है, सिर्फ दंगा
अगर का क्या मतलब है?
जी, ये है देखिए सत्ता पक्ष।
कराना चाहते हैं, हिंदू मुस्लिम
अगर का क्या
चलिए
लड़ाना चाहते हैं,
मतलब है?
LIVETODAY पर देखिए
और कोई मतलब नहीं है,
अगर का क्या
सत्ता पक्ष और विपक्ष
और
मतलब है?
किस
कोई मतलब नहीं।
यह है
तरीके से
छद्म
कंस्ट्रक्टिव
सदन में भी यही
राष्ट्रवाद,
अपोजिशन यह है
स्थिति रहती है।
छद्म
कंस्ट्रक्टिव
आज ठीक है, ये दर्शक
राष्ट्रवाद।
अपोजिशन कि मृतक भी अगर है,
देख रहे हैं, दर्शक देख रहे हैं। चलिए अजय जी, ये देख रहे हैं आप LIVETODAY पर किस तरीके से सत्ता पक्ष और विपक्ष, अगर यही हाल रहा तो क्या स्वस्थ बहस हो पाएगी? क्या कुछ हम लोग यहाँ पर ये सारी डिबेटें बेकार रहेंगी?
कभी नहीं हो सकती अगर मृतक भी अगर हो जाएगा, अगर मृतक भी अगर होगा तो यही बहस होगी।
मैं इस सवाल का जवाब आपसे नहीं ले रहा हूं, मैं मैं लॉ एंड ऑर्डर को लेकर पूछूँगा, मैं अजय जी से पूछ रहा हूं। चलिए एक एक करके अजय जी से। हाँ
अब ये समय आपसी बहस का नहीं है, ये समय दोषारोपण का नहीं है। सबसे बड़ी जरूरत है कासगंज कैसे शांत हो, कासगंज पर लगा कलंक कैसे मिटे।
जी,
सभी राजनीतिक दल में, हर चाहे प्रतिपक्ष में हो या विपक्ष में हो, वो अपने वहां कार्यकर्ताओं को निर्देश दे कि इस पर कोई राजनीति नहीं हो। सबसे पहले सबसे पहले मैं मैं मैं, मैं भाई मैं ये नहीं कह रहा हूँ, मैं मैं सारे राजनीतिक दलों की बात
समाजवादी पार्टी ने कोई राजनीति नहीं करी। दो दिन तक किसने जलाया कासगंज को? ये जवाब पूछो ना इनसे। किस पैरामिलिट्री फोर्स गई, पीएससी गई, क्यों दो दिन तक कासगंज जला?
भाई भाई अब और जलना चाहिए तो क्या अब और
किसने जलाया? कौन जलाने वाले लोग थे?
नहीं, अब
जलाएँ?
उनके ऊपर कार्रवाई क्यों नहीं हो रही है?
सवाल ये है, नहीं नहीं, चलिए ठीक
आलू
सिर्फ़ राजनीति
है, नहीं नहीं,
फेंकने वाले
करना चाहते हो,
अब
ये सवाल करो।
किसान को आलू नहीं
मैं पूछ रहा हूँ ज़िम्मेदारी से,
रात के अंधेरे में
फेंकने दोगे?
एक एक करके बोलिए, रुक जाइए।
आलू फेंकने वाले ये सवाल।
अमित जी, अमित जी, अमित जी, अब एक
चार सौ सत्तासी रुपए का रेट देके
रात के अंधेरे में
नहीं,
किसानों को धोखा दोगे और
आलू फेंकते
एक एक करके
किसान
समझ में
रुक जाइए।
आलू ना फेंके?
मनोज जी, मैं मैं
जी
कंट्रोवर्सी
अमित,
जी जी जी।
आलोक आलोक आलोक, जिस तरह की बात हो रही है उससे तो मुझे नहीं लगता कि कासगंज शांत कराने की कोई पहल हो रही है।
मनोज जी, मैं आपके सवाल का, हाँ सुनेंगे, हाँ जी, चलिए, मैं, लेकिन मैं अमित जी, ठीक है, अमित जी सब, हाँ।
आप अपने कार्यकर्ताओं को निर्देश दीजिए सारे दल कि कम से कम वहाँ शांत स्थापित हो, बाकी मुद्दे तो राजनीति बाद में हो जाएगी। कासगंज शांत हो, उसकी आग आसपास न फैले, इसका प्रयास सभी राजनीतिक दलों को, चाहे वो सत्ता पक्ष हो विपक्ष हो, करनी चाहिए।
जी
और अगर ये नहीं करेंगे तो कासगंज की आग भगवान न करे कहीं दूसरी जगह पहुँच जाए।
जी आ लड़ने का नहीं बल्कि एक ठोस कदम उठाने का जरूरत है इस संदर्भ में।
और ये लड़ने का वक्त नहीं।
अमित जी, आप जो दोषी हैं उनको, जो चाहे वो एबीवीपी के कार्यकर्ता हो या फिर वीएचपी के कार्यकर्ता, सजा दिला पाएँगे?
इस घटना का जो भी कल्प्रिट होगा वो निश्चित रूप से एग्जाम्पलरी सजा पाएगा।
हम्म जी
लेकिन चंदन गुप्ता का मर्डर हुआ, डे लाइट मर्डर हुआ, तिरंगा लेकर निकलते हुए मर्डर हुआ, यह अगर का प्रश्न नहीं है।
हम्म
और अगर यह अगर का प्रश्न है तो यह बड़ी गंभीर चुनौती है इस प्रदेश के सामने।
जी।
अपने प्लेयर को छुपाने के लिए दूसरे की जबान पकड़ते हैं, यही आपकी राजनीति है।
यह चुनौती है, यह चुनौती है, जवान नहीं है।
आप सहारनपुर में क्या किया?
अगर यह दिल की मानसिकता है कि हिंदू मरेगा तो वो अगर है, हिंदू मरेगा तो अगर है, हिंदू मरेगा तो अगर कहा जाएगा, हिंदू मरेगा तो अगर कहा जाएगा।
सहारनपुर में आपने क्या किया? एक एसएसपी को नहीं न्याय दिला पाए, उसका ट्रांसफ़र कराया। आपके सांसद किस तरह बातें कर रहे थे? आप देखिए, अगर फिर राजनीति आप कर रहे हैं,
नहीं,
हाँ
अगर हिंदू मरेगा,
अच्छा अच्छा रुक जाइए अजय, अजय जी,
तो वो
अगर मुसलमान
अजय जी, यहाँ पर हिंदू
अगर है, वो अगर है,
मरेगा, संवैधानिक
मुसलमान की बात कहां से आ गई?
वो अगर है,
पद पे बैठे
अजय
वो अगर है।
लोगों के लिए आप अपने
नहीं, रुक जाइए, ठीक
ये
सांसद का बयान उठा के
है
सो, ये सोच
देखिए,
मनोज जी, मेरे सवाल का जवाब
बदलनी है,
राजवीर का बयान देखिए
दीजिए।
ये सोच
कि
अजय जी,
बदलनी है।
मेरे लोग, हमारे
अजय जी,
हिंदू हिंदू मरेगा तो वो अगर है इस
लोग मरे हैं, वो क्या था? आपका सांसद क्या
देखिए अमित जी, आप हिंदू
देश के अंदर।
कहता है?
मुस्लिम की बात
ये सोच
आपका
यहाँ पर मत
बदलनी है,
सांसद क्या कहता है?
करिए, आप हिंदू मुस्लिम की बात मत करिए।
ये सोच बदलनी है।
अजय जी, ये बात, सवाल ये कि हिंदू मुस्लिम की बात कहां से आ गई, हिंदुत्व की बात कहां से आ गई?
ये इंसानियत की मौत हुई है, ये
तो सब इंसानियत की बात है, ये कोई राजनीतिक दल नहीं कर रहा है,
राजवीर जी ने क्या कहा?
इंसानियत की मौत हुई है,
शर्म आनी चाहिए ऐसे राजनीतिक दलों को।
राजवीर जी ने क्या कहा कि हमारा व्यक्ति
चल, इंसानियत की बात किसी ने नहीं करी।
अरे
देखिए ये बैठे
मरा है, हमारा व्यक्ति मरा
इंसानियत की मौत हुई है।
सत्ता पक्ष और विपक्ष के लोग हिंदू मुस्लिम को आज भी बांटने की यही सियासी दल कोशिश कर रहे हैं, लेकिन इंसानियत की बात शायद
है। सत्ता में बैठे लोग आलोक जी क्या कह रहे हैं? हमारा आदमी मरा है। क्या मुसलमान इस देश का नहीं है?
हमारा मतलब कार्यकर्ता,
किसी ने नहीं की। जी चलिए ठीक है, चलिए
हाँ तो आप किस तरह को
हमारा मतलब कार्यकर्ता, और
अब आज, आज की
जस्टिफाई कर रहे हैं?
हम इसको डिनाई नहीं करते।
डिनाई नहीं कर रहे, आप एक्सेप्ट कर रहे हैं, वही गंदी राजनीति कर रहे हैं।
ठीक है, आज की इस डिबेट का बहुत अहम सवाल सर, आपको क्या लगता है किस तरीके की जांच की जरूरत है? और बात यहां पर आपने भी कहा कि इंसानियत की जरूरत है, ये किसी भी राजनीतिक दल ने ये बात नहीं की सर, इस पर सोचने की जरूरत है, विचार करने की जरूरत है।
नहीं, इंसानियत ही जिंदा रहेगी तो सब कुछ शांत रहेगा, और अगर इंसानियत मर जाएगी तो कहीं कोई शांत नहीं।
हाँ जी,
इंसानियत बड़ी चीज है।
जात पात से बढ़ करके इंसानियत। वहाँ के लोग, अपील करता हूँ आपके चैनल के माध्यम से कि कासगंज के लोग इंसानियत बढ़े, इंसानियत पर आवें, इंसान को इंसान समझे, हिंदू मुस्लिम से अलग उठ करके इंसानियत की भावना से वहाँ साथ करें।
जी बिल्कुल, तभी शायद हम कह सकेंगे इंसान का हो इंसान से भाईचारा, यही पैगाम हमारा। चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया अमित पुरी जी आपका, मनोज जी आपका भी, श्रीधर जी आपका भी और अजय कुमार जी आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। तो बहरहाल सांप्रदायिक हिंसा की आग में जो नुकसान हो चुका है उसकी भरपाई तो संभव नहीं है, पर अब आग बुझाने और अमन चैन बहाल करने की कोशिश होनी चाहिए। कासगंज की आग दूसरे शहरों में ना फैले और कोई राजनीतिक हित में इस्तेमाल ना कर पाए, इसका भी ध्यान रखना होगा। बड़ी बहस में इतना ही, नमस्कार।